हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra और जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था, आज एक स्पेशल एपिसोड आप सबके लिए आया है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मेरे top 20 picks as of now कौन से हैं। But before I start this video, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मुझे अपने और अपने टेक्निक के बारे में देना होगा, सो that जो भी नए यहाँ पे सब्सक्राइबर्स जुड़ रहे हैं हमारे चैनल के साथ में, उनको पता चले कि एक्चुअल में यहाँ हो क्या रहा है। तो देखो, सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरा नाम है Gourav Kabra, I am a chartered accountant. I have also cleared all the 3 levels of the CFA program. मैं एक फुल टाइम टीचर हूं, but at the same time stock market पे एडुकेशनल एंड ट्रेनिंग वीडियोस बनाता रहता हूं and obviously an active investor भी हूं। तो जहां मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं या जो भी मेरे मन में चल रहा है उसको मैं एक मॉडल पोर्टफोलियो के थ्रू आप सब तक कम्युनिकेट करता हूं। हमारी एक सीरीज चल रही है हर संडे को, जो कि है जर्नी ऑफ एन इन्वेस्टर, और उस सीरीज के साथ आपको जरूर जुड़ना चाहिए अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो और स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ सीखना चाहते हो। सो पहला काम तो आप ये कर सकते हो। दूसरा काम यह है कि मैं जो अप्रोच या फिर जो फिलोसॉफी फॉलो करता हूं स्टॉक मार्केट के लिए, उसे हम ग्रोथ इन्वेस्टिंग का नाम दे सकते हैं। यानी कि यहां पे हमारा टारगेट रहता है कि ऐसे स्टॉक्स में हाथ लगाएं जिनमें ग्रोथ स्टोरी है, जो कि पास्ट में भी देखी गई है, फ्यूचर में भी कैरी ऑन होगी, और हम ट्राई करें उन्हीं ग्रोथ स्टॉक्स में पैसे बनाने की। एट द सेम टाइम मैं हमेशा ये भी वकालत करता हूं कि किसी भी ग्रोथ स्टॉक को भी आप एक बार्गेन्ड प्राइस पे खरीद सकते हो। It is not necessary to pay the highest price possible. आप अपने मौके का वेट करो, जब आपका मौका आएगा तब आप उसमें राइड करो। That will give you a very good entry, and एक अच्छी एंट्री आपको बहुत जल्दी एक प्रॉफिट में कन्वर्जन करा के देगी और साथ ही साथ फ्यूचर लॉसेस को भी आपके मिनिमाइजेशन करने में मदद करेगी। इन्हीं अप्रोचेस को ध्यान में रखते हैं हम अपने मॉडल पोर्टफोलियो में, और आज मैं अपने top 20 growth stocks of India बोल करके आपके सामने जो वीडियो लेकर के आया हूं, इसमें मैं इंडिया के सच में टॉप 20 ग्रोथ स्टॉक्स लेकर के आऊंगा जो आज के दिन मेरे लिस्ट में टॉप 20 पे हैं। ये सारे स्टॉक्स अपने आप में दिग्गज शेयर्स होने वाले हैं जो बहुत जबरदस्त शेयर होल्डर्स के लिए पैसे बना के दिए हैं और आगे भी एक्सपेक्टेड है कि बना के दे सकते हैं। But at the same time मैं ये जरूर कहूंगा कि आप ये उम्मीद ना लगाएं एकदम भी कि यहां पे आपको 20 आइडियाज मिलने वाले हैं जिसपे आप कल के कल पैसे लगा पाओगे या आज के आज पैसे लगा पाओगे। ऐसा नहीं होगा। मैं आपको 20 नाम दूंगा, 20 नाम के पीछे अपनी थोड़ी बहुत मैं सपोज करो अपने टारगेट्स बता दूंगा या फिर मैं उनके पीछे मेरी जो सोच है वो जरूर बता दूंगा, बट आपको अपने डिसीजन खुद से लेने हैं, ये बात ध्यान रखनी है। कभी भी ना ही मैं वकालत करता हूं कि आप अपने ट्रेडिंग, अ, ट्रेडिंग वगैरह में हाईएस्ट दामों पे शेयरों को लें, और ना ही मैं आपको भी ये रेकमेंड करने वाला हूं। इसके अलावा मैं इस वीडियो में जिन भी स्टॉक्स के बारे में बात करूंगा वो प्राइमरीली एकेडमिक होंगे, यही चीज समझिए। मैं यहाँ पे कोई स्टॉक एडवाइस दे नहीं रहा क्योंकि मैं दे भी नहीं सकता, I am not a registered investment advisor. So ऐसे में अगर आप यहाँ सुने हुए किसी भी स्टॉक पे खुद से ट्रेड करते हैं, खुद के एक्चुअल पोर्टफोलियो में डालते हैं, तो आप उसके लिए जिम्मेवारी खुद लें, यानी कि प्रॉफिट हो तो खुद तक रखें, लॉस हो तो खुद तक रखें, बेसिकली मेरे बोलने पे कोई भी ट्रेड ना लें। So that is a standard disclaimer जो मैं लगभग हर वीडियो में देता हूं। और आज शुरू करते हैं हम लोग फटाफट अपने Top 20 Stocks के बारे में जानने को। शुरुआत ऑब्वियसली उल्टी करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि 20 नंबर पे हमारे पास में है बर्जर पेंट्स। बर्जर पेंट्स एक गजब की कंपनी है, आप सबको पता है, एशियन पेंट्स के एकदम टक्कर की कंपनी है। हालांकि उसे obviously 1/3 market cap इसका है। बहुत अच्छी कंपनी है। एशियन पेंट्स के मुकाबले इसके फंडामेंटल्स अगर हम देखें तो फंडामेंटली ये हर मौके पे आपको बर्जर पेंट्स एशियन पेंट्स से थोड़ा सा 19 ही लगेगा हर मौके पे। फिर भी स्टॉक मार्केट में ज्यादा रिवॉर्डिंग बर्जर पेंट्स रहा है। बर्जर ने स्टॉक होल्डर्स को थोड़ा सा ज्यादा ही सही लेकिन रिटर्न कमा के दिया है। And that is why in my top 20 only Berger Paints entered, Asian Paints की एंट्री नहीं है। बट बर्जर पेंट्स तो भैया बहुत हाई है, इतने लाइफ हाई पे क्या इसको लेना चाहिए? एब्सोल्युटली not. इस पे मेरा टारगेट बाइंग प्राइस है 580। नो आई नो, जिसने फर्स्ट टाइम मुझे देखा है वो शायद यही सोचा होगा कि ये आदमी पागल है, इतने ऊपर के स्टॉक को 580 पे आप खरीद ही नहीं सकते। I would also say so, शायद ये 580 का हमारा बार्गेन प्राइस ना ही आए। बट ऐसे में अगर हम एक रेस्ट्रिक्टिव अप्रोच अपनाते हैं तो ऐसे में एक मार्केट जो ऑलरेडी यूफोरिया में है तो उस पर आप इन्वेस्ट करने से बचेंगे। शेयरों को टॉप में लेने से एक रिस्क रहती है कि अगर यहां से कंसोलिडेशन स्टार्ट हुआ तो आपका पैसा वापस आने में, आपका सिर्फ इन्वेस्टमेंट वाला पैसा वापस आने में 6 महीने से 1 साल लग सकता है। इसीलिए टॉप में खरीदने से बचने की हिदायत भी मैं देता हूं। And at the same time अगर आप सीखना चाहते हैं कुछ यहाँ पे मार्केट के बारे में तो बार्गेन करना जरूर सीखें। मेरा बार्गेन प्राइस है 580। सब लोग जानते हैं बर्जर पेंट्स के बारे में, एक बेहतरीन कंपनी है एंड बेहतरीन कंपनी को एक अच्छे प्राइस पे अगर मिले तो जरूर से आ, किसी को भी कंसिडर करना चाहिए। एंड जो हमारे सीरीज वाले लोग यहाँ बैठे हैं, मॉडल पोर्टफोलियो में आएगा जरूर, कभी ना कभी ये जरूर आएगा, लेकिन एग्जैक्टली कब उसके लिए प्राइस थोड़े करेक्ट होने जरूरी है। चलो 20 नंबर पे हो गया, 19 नंबर पे आ रही है कोफोर्ज हमारे सामने। कोफोर्ज यानी कि टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनी है, एनआईआईटी टेक के नाम से ये पहले जानी जा रही थी। एंड कोफोर्ज भी एक इंटरेस्टिंग स्टॉक है जिसको हमने अपने मॉडल पोर्टफोलियो में पहले से इंक्लूड किया हुआ है। एंड मैं उन्हीं प्राइसेस पे अब भी वापस यहाँ पे अपना टारगेट बाई सेट कर रहा हूँ विच इज 2200, क्योंकि हमने अपने मॉडल पोर्टफोलियो में इसी प्राइस में एंटर करा था। हालांकि ये स्टॉक अभी ऑब्वियसली वहां से 10% चल चुका है, हमें प्रॉफिट भी मिल रहा है, we are sitting with profits which is very good. But again कोई भी करेक्शन आए, ये एक बहुत बेहतरीन स्टॉक है। At rank 19 this makes a wonderful buy into our model portfolio, not actual portfolio, model portfolio में अच्छा बाई बन सकता है 2200 के दाम पे। सो इसके लिए भी वेट करेंगे, अगर और बढ़ाना होगा तो, but as of now model में है सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थर्ड सॉरी थर्ड मतलब नीचे से थर्ड यानी कि 18वें रैंक पे आ रहा है अडानी ट्रांसमिशन। और अडानी ट्रांसमिशन के लिए मैंने प्राइस सेट किया है 325 का target buying price, which again is obviously very low. इस कंपनी के बारे में मुझे एक डर, भयंकर डर लगता है, वो मैं आपके सामने शेयर कर देता हूं। ऑल्दो मेरे क्वांटिटेटिव मॉडल के अनुसार Adani transmission makes into top 20, लेकिन अडानी पूरे ग्रुप में भयंकर लेवरेज है, भयंकर इंटरेस्ट कवरेज रेशियोज बहुत ही ज्यादा मैं कहूंगा खराब हैं एंड लेवरेज रेशियोज भी बहुत ज्यादा बर्बाद हैं, डेट इक्विटी बहुत ज्यादा इसमें डेंजरस लग रही है। सो ऐसे में अगर आप एक डिसिप्लिन इन्वेस्टर हो और एक लेवरेज स्टॉक से थोड़ा बचना चाहते हो तो आई थिंक ये गिमिक से थोड़ा बच सकते हैं। ये एक लर्निंग भी है साथ साथ कि ऑल्दो अडानी ट्रांसमिशन बेहतरीन चला है, स्टॉक होल्डर्स को बहुत पैसे बना के दिया है इस साल, लेकिन फिर भी इन स्टॉक्स में फंडामेंटली कुछ ना कुछ ऐसा है जो डेंजरस है। सो ऐसे में अगर आप इन सब कंपनीज को अवॉइड करना चाहो तो करो, बिकॉज भंडारा है सर, यहाँ पे बहुत स्टॉक्स अवेलेबल हैं, आप इस तरह की कंपनीज को डेफिनेटली अवॉइड कर सकते हो। एक बात मैं श्योरिटी के साथ कहूंगा, even if Adani transmission, uh, drops to 325 levels तो भी शायद मैं मॉडल पोर्टफोलियो में डालने से पहले सोचूंगा। क्लियर है, ये इतनी रिस्की कंपनी है, सो ऐसे में रिस्क ऑब्वियसली लग रहा है। इसके अलावा 17वें नंबर पे हमारे पास में एस्ट्रल पाइप्स या फिर एस्ट्रल पॉलीटेक्निक, और ये एक अच्छी कंपनी है, इसका मेन पीवीसी पाइप्स का ही बिजनेस है। Target price is 1325। Extremely good company, I think इसका मार्केट कैप, मार्केट शेयर भी 20, अ, परसेंट है इंडिया में पीवीसी पाइप से, which I think is extraordinary, और ऐसी कंपनी को कभी भी मिस आउट नहीं करना चाहिए। ये कंपनी कोविड के टाइम पे एकदम भी नहीं चली थी एंड कोविड के बाद में रॉकिंग प्रॉफिट्स देते हुए अभी आगे बढ़ गई है। I think right now this is trading at almost life high 1500 के आसपास कुछ चल रहा है। वेट करो for a correction, 1325 is a good price to enter. हम भी अपने मॉडल पोर्टफोलियो में इसको शामिल करेंगे, लेकिन रुक के। भाई next on my list is, uh, 16 number पे बजाज फाइनेंस। क्या गजब यहाँ पे रिटर्न्स मिले हैं, 5200 का हाई टच किया, लाइफ हाई पे ट्रेड करा ये स्टॉक, और सबसे बेहतरीन बात है कि 1900 के नीचे से ये तेजी आई है। ये स्टॉक ऐसा था जिसको 4900 पे भी मैं डाउट नहीं करता था, 1800 पे मैं डाउट करता था, और अभी 5200 पे फिर से डाउट नहीं कर रहा हूं। बेसिकली यहाँ पे तेजी जब आती है तो बहुत तेजी आती है और मंदी आती है तो बहुत मंदी आती है। ऑब्वियसली एक रिस्की स्टॉक है, लेकिन फिर भी ये एक ऐसा स्टॉक है जो कि किसी के भी पोर्टफोलियो में होना तो चाहिए। बट क्या 5200 पे इसको ऐड करें? Absolutely not. 4100 is my target bargain price. अगर 4100 कोई भी करेक्शन में देखने को मिलता है, ये अज्यूम कर रहा हूं मैं कि यहीं से करेक्शन हो जाए तो 4100 के लेवल्स आ सकते हैं। ये प्रोबेबिलिटी बेस्ड कैलकुलेशंस है, मैं ऐसे ही आर्बिट्ररी कोई भी कैलकुलेशन नहीं बोल रहा हूं। आपको बिलीव नहीं होगा 4100 का प्राइस आ सकता है क्या, बट यकीन मानिए आ सकते हैं। अगर आएंगे तो हम शायद 4100 के लिए इसको कंसिडर कर सकते हैं अपने मॉडल पोर्टफोलियो के लिए। बाद बाकी आप डिसीजन लें आपके ऊपर में। तो 16वें नंबर पे बजाज फाइनेंस, 15वें नंबर पे हमारे पास में आ रहा है रिलायंस इंडस्ट्रीज। इसके लिए मैं कब से मॉडल पोर्टफोलियो में आपको कह रहा हूं कि हम इसे लेंगे और इसका खरीदने का सही भाव चल भी रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज अपने टॉप तेईस सौ समथिंग से यहाँ पे कंसोलिडेट होके 2000 के आसपास में बहुत दिन से अवेलेबल है। एंड मैंने कहा था बाजार में सब कुछ चल रहा है रिलायंस के अलावा, so this is the right time I think Reliance चोरी चोरी चुपके चुपके धीरे धीरे अक्यूमुलेट करना चाहिए एंड पेशेंटली पाँच छह महीने एक साल वेट करें, रिलायंस अच्छे शानदार रिजल्ट्स दे सकता है, मुझे ऐसा लगता है। रिलायंस आई थिंक 2000 का टारगेट बाइंग प्राइस, जो कि मैं अपने संडे वाले वीडियो में भी बोल रहा हूँ, अभी भी बोल रहा हूँ, मेरे हिसाब से एक वंडरफुल प्राइस है, इस पे टारगेट बाइंग बनती है। 14 नंबर पे सरप्राइजिंग एंट्री, आपने कभी मेरे मुंह से नाम नहीं सुना होगा इस स्टॉक का, which is Titan company limited. बहुत ही बेहतरीन शेयर है, मैक्सिमम इसका ज्वेलरी का बिजनेस है, हम लोग हालांकि जानते हैं इसको वॉचेस के लिए, लेकिन इसका मैक्सिमम बिजनेस है ज्वेलरी। एंड टाइटन एक जबरदस्त शेयर तो है ही, अभी गोल्ड के प्राइसेस में इतना इन्फ्लेशन आया जिसकी वजह से टाइटन में भी जबरदस्त रिटर्न्स देखने को मिले, and that is why this is making into my top 20। मेरे को जितना पुराने याद आ रहे हैं टॉप 20 में टाइटन रेयरली ही मिलता था, बट मैंने जो इस वीक के टॉप 20 को कंसिडर किया तो उसमें टाइटन रैंक 14 पे मस्त स्थापित है और मुझे लगता है एक बार आया है तो थोड़ा रुक के जाएगा। सो, यहाँ पे टाइटन में भी अगेन लाइफ हाई लेवल्स हैं क्या? I think life high levels हैं and 1170 is the target bargain price. I know जो भी मैं प्राइसेस बोल रहा हूँ वो अभी आपको नॉनसेंस लग रहे होंगे, बट बिलीव मी एंड ऊपर वाले पे भरोसा करो, जब भी करेक्शन आएगा आपको अच्छा मिलेगा। और वैसे अभी तक मैंने जितने शेयर्स बोले उसमें रिलायंस ऐसा है जो अभी के भाव करेक्टेड प्राइसेस ही हैं। सो ऑब्वियसली करेक्टेड शेयर को एक मंदीवाड़े में या तेजी में लेना ज्यादा समझदारी है, मेरे ख्याल से आप भी इतनी समझदारी दिखाएंगे। इसके अलावा next up on my list is H U L, Hindustan Unilever, wonderful company, लेकिन तेज चल गई। इसको थोड़े दिन पहले मैंने पकड़ा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तब तक हमने अपने मॉडल पोर्टफोलियो की क्रिएशन भी नहीं की थी। 2000 के लेवल पे ये एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी पिक था, 2000 से लेकर के 2300 समथिंग के लेवल्स इसने दिखा दिए। एंड now I think यहां से वापस एक छोटा मोटा करेक्शन आएगा तो 2125 एक अच्छा भाव हो सकता है जिसपे एच यू एल पे अगेन दाव खेला जा सकता है। एच यू एल एक blue stick, blue chip stock भी है, तो इसमें अगर कोई इन्वेस्ट करता है तो उसका लॉन्ग टर्म होराइजन होगा, तो उसको बेनिफिट सबसे ज्यादा होंगे। इसके अलावा मैं रिसेंट में कई और रिसर्चेस भी कर रहा था एज टू कि what should be your holding period, आपका होराइजन क्या होना चाहिए, उसके ऊपर में जैसे ही मेरी रिसर्च कंप्लीट होगी एक स्पेशल एपिसोड उस पर भी आएगा। सो, अब स्पेशल एपिसोड भी नॉर्मल होने वाले हैं, we are going to see a lot more special episodes in the coming weeks as well. And अगर आप उसके लिए एक्साइटेड हो तो जरूर कॉमेंट में लिखिएगा कि सर आप अपने मॉडल पोर्टफोलियो को तो डिस्कस करते ही हो, but at the same time कुछ रिसर्च कर रहे हो तो वो भी डालो आप। जैसे अभी मैंने टॉप 20 की आपके सामने लिस्ट डाली, ये महीने टू महीने करते रहेंगे, बट इसके अलावा you can also request for research and many other things which I am doing with my data analytics model. तो वो चीज के लिए आप जरूर से कमेंट बॉक्स में अपने एक्साइटिंग कमेंट्स लिखें सो दैट मुझे भी मोटिवेशन मिले कि चलो कुछ बनाते हैं, ठीक है। तो अभी देखिए तेरह नंबर तक हम पहुंच गए, सारे अच्छे अच्छे शेयर्स आ चुके हैं। बारह नंबर पे आ रही है Abbott India, I think Abbott India है क्या, जो भी ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है and it is doing wonderful. यहाँ पे इस कंपनी के आई थिंक 700 प्रोडक्ट्स इंडिया में रजिस्टर्ड हैं। कंपनी जबरदस्त है, हम इसे मॉडल पोर्टफोलियो में कब से शामिल करना चाह रहे हैं, लेकिन ये है कि आ ही नहीं रहा हमारे बार्गेन प्राइस पे। 14,500 फिर से मैंने एक बार्गेन प्राइस डाल दिया, जबकि ये शेयर 16,000 समथिंग पे चल रहा है। इनफैक्ट हम बहुत क्लोज थे इसको लेने के, लेकिन ये हमारा बार्गेन प्राइस नहीं आया था मॉडल में। कोई बात नहीं, हम तो ढीठ हैं, फिर से हमारा प्राइस है 14,500। अगर हमारा ये बार्गेन प्राइस आएगा we would definitely like to ride on Abbott India या अबॉट लैब। बहुत ही जबरदस्त कंपनी है, मेरे ख्याल से फार्मास्यूटिकल में एक बहुत दिग्गज खिलाड़ी है, रहना बनता है इसमें। ग्यारह नंबर पे आती है हमारी बाटा। भाई बाटा यानी कि आ, सारे के सारे फुटवेयर में सबसे दिग्गज प्लेयर बोल सकता हूं मैं, कम से कम लिस्टेड स्पेस में बहुत ही गजब ये कंपनी है, डूइंग रियली वंडरफुल। इस पे मेरा टारगेट प्राइस आ रहा है तेरह सौ चालीस। लेकिन एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अगर हमने बाटा को इनविटेशन दे दिया तो रिलैक्सो को भी देना ही पड़ेगा। Relaxo is on my rank ten. Relaxo footwear एक जबरदस्त कंपनी है and most of you would would doubt actually कि रिलैक्सो क्या कर सकता है, क्या ये बाटा के साथ टक्कर में भी आता है क्या, और आपने तो रैंक में बाटा से ऊपर इसको डाला है। तो आप एक बार जरा समय निकालिए और रिलैक्सो के बारे में थोड़ा सा पढ़ना शुरू कीजिए। What do they have, ठीक है। मेरे ख्याल से रिलैक्सो से वो अपने हवाई चप्पल के कारण इतनी तगड़ी वैल्यूएशन ले सकता है, क्योंकि इनके प्रोडक्ट में है ऐसा दम। एंड uh, मैंने कंज्यूम तो नहीं किया बेसिकली इनके प्रोडक्ट्स को, मैंने यूज तो नहीं किया है, बट आई सी कि अब शेयर होल्डर जब मैं हूं तो रिलैक्सो में ऐसा बात बन सकता है। So yes, Relaxo is a wonderful pick. ये बीच में इतना ज्यादा रुका हुआ था इन्हीं लेवल्स पे, जिन लेवल्स के लिए मैं अब भगवान से प्रे कर रहा हूँ, 624, ये यहीं पे सड़ रहा था बहुत टाइम तक। एंड उस टाइम में पैसे के क्रंच की वजह से या फिर अलोकेशन की वजह से इसको हमने tata bye bye actual portfolio में मेरे बोल दिया था। बट नाउ आई थिंक वापस इसी लेवल्स के लिए हम ऊपर वाले से मिन्नत करें कि प्लीज भगवान एक बार ये लेवल्स आ जाएं, हम इसमें एंटर करें, फिर आपको जहां ले जाना ले जाइएगा। Got the point. So 624 is the bargain price for Relaxo. I think इसको लेने के बाद आप रिलैक्स कर सकते हो। So this is actually a good stock, we will definitely try to include this in our model portfolio in coming weeks. देखते हैं ये सब प्राइसेस आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। Next up is Nestle India. Nestle के बारे में भाई क्या कहें, गजब कंपनी है, इसके बारे में कुछ कहने का है नहीं। ब्लू चिप मतलब ब्लू का भी ब्लू चिप <laughs> ये हो सकता है कंपनी। एंड इसके लिए टारगेट बाइंग प्राइस है 1600 337। I know this company is ranging at around 18,000 plus, लेकिन 18 से 16 तक का बार्गेन बनता है। अगर हमें ये बार्गेन मिलता है we will definitely ride on it. So Nestle हो गया। अब आते हैं अपने थोड़े से स्मॉल कैप के ऊपर में या फिर कम से कम मिड कैप के ऊपर में, जिसमें आया हमारे पास में पहला नाम नवीन फ्लोरिन। एग्जैक्टली, ये एक धमाकेदार केमिकल कंपनी है जिसने अभी सारे रिकॉर्ड्स तोड़े। इनफैक्ट अंदर की बात बताता हूं, मेरे एक्चुअल पोर्टफोलियो में मेरे को नवीन फ्लोरिन पे 220% का प्रॉफिट हो रहा है।
Mind it, 220 in 3 years, but फिर भी 220% का प्रॉफिट हो रहा है। And I am not selling my stake, क्योंकि मुझे लगता है ये कंपनी एक जबरदस्त कंपनी है, आगे बहुत बेहतर करेगी, थोड़ा सा समय और देते हैं इसमें। सो नवीन फ्लोरीन यहाँ पे 2700 के आसपास I think it hit its life high and अभी वहां से करेक्शन शुरू हो चुका है इसमें। So Navin is already at 2500। I am hoping कि नवीन 2300 पे भी आए। नवीन फ्लोरीन को 2300 पे it makes a complete sense कि इसको उठाया जाए। So Navin Fluorine is definitely on my radar. 7 number पे आ रहा है जीएमएम फॉडलर, जो कि एक ग्लोबल जायंट है आज के दिन, और ये अपने जो प्रोडक्ट बनाते हैं ग्लास लाइन इक्विपमेंट, उसमें ये वर्ल्ड में सबसे तगड़े मार्केट शेयर एंजॉय करने वाली कंपनी है। इस कंपनी में अभी एक कॉर्पोरेट इवेंट के कारण बड़ा नुकसान हुआ था। शेयर होल्डर्स, मेरे को पता है कुछ लोग जो लेके रखे हैं वो गालियां ही देंगे सेक्शंस, कमेंट सेक्शन में आकर के कि क्या शेयर आप रिकमेंड कर रहे हो। I know यहाँ पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस का एक इशू है, मैं भी खुश नहीं हूं प्रमोटर्स से कि उन्होंने बिना ट्रांसपेरेंसी रखे ऐसा ओएफएस अनाउंस किया था कि शेयर प्राइस 6900 से 3500 तक क्रैश हो गया। बट फिर भी अगर हम कंपनी के मोट को समझें, कंपनी की ग्लोबल प्रेजेंस को अगर ध्यान में रखें, I think इधर एक, अ, मैं कह सकता हूं एक बहुत ही गंदे समय में इस स्टॉक में दावा खेलने लायक बनता है। But again it is too much adventurous a stock. हमने अपने मॉडल पोर्टफोलियो में भी इसको इंक्लूड किया हुआ है एंड मुझे लगता है 3800 I think that's my bargain price. अगर इसके आसपास मिलता है, जो कि ये मिल जाता है, तो उस पर किसी को भी अपने मॉडल पोर्टफोलियो में इसको शामिल कर लेना चाहिए एंड आंखें बंद कर लेनी चाहिए। अच्छा, बाकी मैंने स्टॉक्स के लिए नहीं बोला है, जैसे मैंने अडानी ट्रांसमिशन के लिए मैंने बोला भाई नहीं लेना चाहिए, इसके लिए मैं बोलूंगा ले सकते हैं लेकिन बहुत ही कम, मतलब आप जितना सोचें उसका भी 20%, क्योंकि ये स्टॉक में अगेन बहुत तेज स्टॉक है, बहुत अच्छे रिटर्न्स दे सकता है, बट अभी जो हालात इसमें हुए हैं उसके कारण रिटेल इन्वेस्टर्स इस स्टॉक से बहुत नाराज हैं। इंस्टीट्यूशनल का थम्स अप है इसको, लेकिन रिटेल बहुत परेशान है इस शेयर से। सो थोड़ा रुक के, थोड़ा डर के इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे हिसाब से मॉडल पोर्टफोलियो के लिए इंक्लूजन बनता है और हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में वैसे ये है भी। So we are holding on to GMM Pfaudler. Rank number 7 के बाद आता है रैंक नंबर 6 डोमिनोज पिज्जा, यानी कि जुबिलेंट फूडवर्क। गजब का इनका बिजनेस है, हर कोई हमारे डोमिनोज प्रोडक्ट्स तो एंजॉय करते ही हैं, खास करके पिज्जा वगैरह, एंड इनके पिज्जा से इनको काफी अच्छी सेल भी मिलती है और इनका एक मोट बिजनेस है। मेरे को नहीं लगता कि जुबिलेंट फूड वर्क से और बेहतरीन आपको फूड स्पेस में या फिर फूड डिलीवरी स्पेस में कोई कंपनी मिल सकती है। बट अगेन ये भी लाइफ हाई के आसपास में है क्या? आई थिंक है, एंड 2130 मेरा बार्गेन प्राइस है। अगेन देखो मेरी बात समझो आप, सारे शेयर्स आपको लाइफ हाई पे मिलेंगे ही, और क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि जब मार्केट अच्छा कर रहा है तो अच्छे स्टॉक्स तो अच्छा करेंगे ही। हम बेसिकली यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि अच्छे स्टॉक्स हैं, हमने इनको आइडेंटिफाई कर लिया है, लेकिन हम खरीदेंगे अपने ही प्राइसेस पे। हमारे प्राइसेस आएंगे तो हम खरीदेंगे, नहीं तो तौबा तौबा। कभी भी मार्केट के टॉप पे शेयर खरीदने से पहले एनालिसिस जरूर करें कि क्या वो वहां से करेक्शन हो ही नहीं सकता। एंड I think ये क्वेश्चन अगर आप करेंगे तो आप बार्गेन के ऊपर में बात करना शुरू कर देंगे।
अगेन, जिसको मेरे अप्रोच के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है या जिसको समझना है कि ये अप्रोच क्या है, आप किस तरह क्या कर रहे हो, आप थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हो स्टेप वाइज, उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में लिखो ना। अगर आपको लगता है कि एक स्पेशल एपिसोड इस पे भी शूट होना चाहिए कि मैं किन किन चीजों को देखता हूं एक स्टॉक को अपने टॉप 20 में एंटर कराने के लिए, तो उस पे भी एक क्वेश्चन हो सकता है। अगर आपको वैसा कोई वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें, मेरे ख्याल से वो भी एक वीडियो बनाएंगे हम। इसके अलावा next on my list is sir Adani Enterprise. And सच में मैं बता रहा हूं, मैं पहले ही बोल दूं, पहले ही बोल दूं, ये सिर्फ लिस्ट में आ गया क्योंकि मैं एक क्वांटिटेटिव मॉडल पे वर्क करता हूं और अगर कोई स्टॉक बहुत बेहतरीन कर रहा है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, ये मॉडल में आ जाते हैं। अडानी एंटरप्राइज भी मॉडल में आ गया है, लाइफ हाई पे है, 350 की मैं एक यहाँ पे बार्गेन कर रहा हूं कि 350 में मिल जाए, मुझे पता है ये नहीं मिलने वाला है, ये नहीं मिलने वाला है, और ये क्यों भाग रहा है पता नहीं, लाइफ हाई पे क्यों है पता नहीं। बेसिकली ये जो पूरा ग्रुप है ना, पूरा अडानी ग्रुप, इसमें थोड़ा देख दिखा के ही करना चाहिए। मुझे लगता है पूरे मार्केट में यूफोरिया है कि नहीं है पता नहीं, पर अडानी ग्रुप में हो सकता है। सो ऐसे में अगर आप कहीं पे भी थोड़ा सा भी आपके मन में हिचकिचाहट है ना, आप ना इन्वेस्ट करो। That is my recommendation, although it is in my top 5, लेकिन टॉप 5 के बाद में मैं बोल सकता हूं इस कंपनी पे फिलहाल कोई भी ट्रस्ट और कोई भी कॉन्फिडेंस नहीं है, लेकिन फिर भी बार्गेन प्राइस अगर आप पूछ रहे हो तो 350 is the bargain price. Next up is on fourth rank PGHL, which is Procter and Gamble Health Limited. जबरदस्त कंपनी है। इस कंपनी में मैंने भी एक एक्चुअल पोजीशन ली थी 5500 के लेवल्स पे और आज मैं 5780 की यहाँ पे बार्गेन प्राइस की उम्मीद लगा रहा हूँ। 5500 से ये स्टॉक 7000 तक चला था, अच्छा रिटर्न्स दिया और खास करके एक ऐसे स्टॉक जो कि ब्लू चिप स्टॉक्स हैं और उसके बाद इतने जबरदस्त रिटर्न्स देते हैं, I think makes a wonderful bet. But again PGHL अपने लाइफ हाई के बहुत करीब है, 6800 के आसपास तो आज भी है। आई थिंक जब भी ये नीचे आए इसके करेक्शन पे ही इसको लें, ठीक है। So 5780 I think is a wonderful price, उसके आसपास अगर मिलेगा तो अगेन यहाँ पे मैं ऊपर वाले से यही उम्मीद कर रहा हूं कि भगवान करेक्शन होगा तो हम लेंगे, नहीं तो ठीक है दूर से देखेंगे, एंजॉय करेंगे। Okay, next up is on my list number 3, Vaibhav Global. अगर आपने फर्स्ट टाइम सुना है इस कंपनी का नाम, प्लीज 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 अगर आपने फर्स्ट टाइम इस कंपनी का नाम सुना है प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिए कि हाँ सर हमने फर्स्ट टाइम ही सुना ये वैभव ग्लोबल क्या है। तो देखो Vaibhav Global I think it's a small cap company and ये लोग टीवी शॉपिंग कराते हैं। समझ में आ रहा है टीवी शॉपिंग कैसे होता है? मतलब आप टीवी चालू करते हैं और सामने से वो बोलते हैं ना अभी का अभी ये चीज लीजिए, ये चीज इस नंबर पे डायल कीजिए एंड सो ऑन। ऐसा बिजनेस है इनका। हालांकि वेबसाइट भी है, ये वेबसाइट पे ज्वेलरी वेलरी ये सब भी चीजें बेचते हैं, बट मेरे को इनके बिजनेस के बारे में कोई भी आइडिया नहीं था सच में। मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले, क्योंकि ये बार बार हमेशा रडार में आ जाता था Vaibhav Global, Vaibhav Global, because of statistical reasons, मैंने इस कंपनी के बारे में पढ़ना शुरू किया। मुझे इनकी वेबसाइट दिखी, इनकी आ, एक और वेबसाइट देखी, बेसिकली इनके पास दो वेबसाइट है, वो देखा, थोड़ा बहुत मैंने इस कंपनी के बारे में पढ़ा एंड माई रिएक्शन वाज होगा इनका बिजनेस बहुत अच्छा, बहुत अच्छा बिजनेस होगा, बट मुझे समझ में नहीं आता। See I am that type of consumer जो कम से कम टीवी चला करके अगर कोई ऐड आ रहा है तो उसके बेसिस पे कोई चीज खरीद लिया, मैं तो वैसा नहीं हूं, एकदम भी नहीं हूं। सो, ऐसे में मेरे को इस तरह की कंपनी में थोड़ा डर लगता है, ठीक है। Apart from that this company is doing really very good. ये कंपनी क्लेम कर रही है कि इनके फॉर्च्यून 150 कंपनीज में इनके नाम है। सो, ऐसे में the company might be doing good. मैं कोई एलिगेशंस नहीं लगा रहा, कुछ भी नहीं बोल रहा, मैं अपनी तरफ से यही बोल रहा हूँ that I have heard of this company only on the basis of its stock movement. इसके अलावा इस कंपनी के कोई भी प्रोडक्ट, कुछ भी चीज के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। आइडिया करूंगा पहले, तब मैं शायद इसके बारे में सोचूंगा। एज ऑफ now अगर फिर भी कोई जिद करता है कि नहीं एक बार्गेन प्राइस होना चाहिए, 1827 मेरे मॉडल के हिसाब से ये प्राइस आता है लेने का। अगेन एक करेक्शन पे ही होगा because this stock is again trading at a very good price, life high पे है ये वैसे। एंड uh, यहाँ पे मुझे लगता है करेक्शन के ऊपर में ही किसी को एंट्री लेनी चाहिए। एंड अगर आपको किसी को जानकारी है वैभव ग्लोबल के बारे में तो आप एक अच्छी जानकारी वाली कोई भी अगर वेबसाइट वगैरह कुछ है तो आप बताइएगा जरूर, सो that मैं इसके बारे में कुछ पढ़ सकूं। अगेन मैं फिर बता दूं, मेरे को किसी का भी कोई भी कन्विक्शन तोड़ने का कोई इरादा नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि Vaibhav Global in spite of the fact that it is on my top 3, मैं शायद इसमें इन्वेस्ट कभी नहीं करूं because मेरे को इसका मॉडल समझ में अभी तक नहीं आया है, क्या इनका बिजनेस है क्या नहीं है और कितना ये लोग करते हैं नहीं पता, तो थोड़ा होल्ड करेंगे इसके लिए। ओके, नेक्स्ट नंबर 2 पे है दीपक नाइट्राइट। भाई ये है हमारा चमकता सितारा। मॉडल पोर्टफोलियो में भी इस स्टॉक में 25% से ज्यादा प्रॉफिट हम सबको मिला है। अगर आप उससे खुश हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखो कि sir Deepak Nitrite was one of the best picks. कैसे? क्योंकि दीपक नाइट्राइट पे मैंने जो टारगेट प्राइस लगाया था, आप सबको पता है 710 का टारगेट प्राइस लगाया था। ये स्टॉक ने उस करेक्शन में 705 टच किया था नीचे तक। हमने 710 में इसमें एंट्री ली थी अपने मॉडल पोर्टफोलियो में एंड वहां से आज इसने 830 के आसपास के लेवल्स को छुआ है। So basically in our model portfolio you are going to see 25% के आसपास का profits in the Sunday's video, जो अगला वीडियो आने वाला है, तो उसमें आप जरूर ये सारी चीजें देखने वाले हैं। एंड uh, ऐसे में I think Deepak Nitrite is doing wonderful business. गजब का केमिकल कंपनियों में सबसे तगड़ी कंपनियों में ये है, मेन इनका फिनोलिक्स वगैरह का ही बिजनेस है, लेकिन फिर भी इट्स अ वंडरफुल कंपनी। अगली करेक्शन इसमें आएगी जल्द, ये मुझे लगता है करेक्शन जल्दी आएगी। अब की बार एक बार्गेन प्राइस सेट करेंगे 775 क्वांटिटेटिव मॉडल के अनुसार, एंड I think वो प्राइस आने पे अगेन एक नेक्स्ट 20-25% का रन वहां से मिल सकता है। बट एज ऑफ now इतने हाई प्राइस पे दीपक नाइट्राइट में कोई भी एंट्री करने का कोई गुंजाइश ही नहीं है। वेट फॉर 775, उसके बाद सोचेंगे। And finally we have rank 1 which is Alkyl Amines Chemical Limited. इस पे हल्की सी मैंने आपको एक, मैं कह सकता हूँ, प्रेजेंटेशन दी थी इन द लास्ट वीडियो, जिसमें मैंने इस स्टॉक के बारे में बात किया था। ये कंपनी बहुत ही तगड़ा कर रही है एंड हमारे मॉडल में ये रैंक 1 पे आ रही है। This is a good company, undoubtedly एक अच्छी कंपनी है। एंड यहाँ पे एक टारगेट बाइंग प्राइस बनती है 3275 की। सो 3275 अगेन ये भी करेक्शन होगा तभी मिलेगा, क्योंकि सर ये अभी लाइफ हाई पे है। सो सारे स्टॉक्स में अगर हम देखें तो यहाँ पे लाइफ हाई पे ही ज्यादातर स्टॉक्स हैं।
कुछ Stocks हमारे टॉप 20 में एंटर कर जाते हैं, फिर भी हम उसमें हिचकिचाते हैं because of many other reasons. अब ये इतने सारे रीजंस वगैरह फिल्टर्स क्या हैं, उनके लिए ऑब्वियसली आप एक जानकारी पा सकते हैं बाई ए स्पेशल एपिसोड। आप उसके लिए कमेंट जरूर करें कि हाँ ऐसा एपिसोड आप देखना चाहेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, आज के इस वीडियो में मैंने अपने टॉप 20 आप सबके सामने रख दिए हैं and it is up to you to take a call कि इसमें से कौन से आप भी अपने मॉडल पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना चाहोगे। अगर आप अपने एक्चुअल पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना चाहते हो तो आप यहां से सिर्फ इंस्पिरेशन लीजिए, प्लीज स्टडी खुद से कीजिए, अपने रिसर्च कीजिए, अपने लेवल्स खुद आइडेंटिफाई कीजिए। मैंने जो लेवल्स बोले हैं वो मेरे हिसाब से लेवल्स हैं, आप अपने लेवल्स आइडेंटिफाई कीजिए एंड एंटर करिए। एंड इनफैक्ट जो आपको प्रॉफिट या लॉस हो उसके क्रेडिट्स भी आप खुद को दें, मेरे पे ना डालें। Got the point? सो ये चीज ध्यान रखिएगा कि एक एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने यहाँ पे अपने टॉप 20 को डिस्क्लोज किया है and I will bring top 20 every single month. So अगले महीने भी top 20 growth stocks of India आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए इन सारे Stocks को आप जरूर से अपने वॉच लिस्ट में रखिए, जैसे मैंने भी रखा हुआ है। एंड अगर किसी में करेक्शन बना so we can actually take a position there. So that's it, आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि आने वाला अपना regular video the journey of an investor में संडे को, संडे 11 बजे डॉट अपने मिलेंगे, जिस वीडियो में अगेन मैं डिस्कस करूंगा कि हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में क्या हो रहा है, इंडिया के स्टॉक मार्केट में क्या हो रहा है और हम आगे क्या करने वाले हैं। सो दैट इज इट, आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care and आप अपना ध्यान रखें और तरक्की करते रहें। जय हिंद।